Subscribe to CLINICAL IDEAS and press the bell icon ताकि हर मेरी वीडियो आने वाली सबसे पहले आप तक पहुंचे। हेलो दोस्तों, welcome back CLINICAL IDEAS। दोस्तों आज हम आपको montair lc tablet के बारे में जानकारी देंगे, जैसे कि ये किन बीमारियों में काम आती है, इसको कब लेनी चाहिए, कितनी मात्रा में लेनी चाहिए और इसको लेते समय क्या-क्या सावधानियां बरतनी चाहिए। ये सारी जानकारी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देंगे। तो आइए जानते हैं ये दवा किन बीमारियों में काम आती है। इसका प्रयोग एलर्जी, नाक बहना, खुजली और सर्दी जुकाम के इलाज में किया जाता है। इसके अलावा पित्ती होने वाले खुजली को भी दूर करने में मदद करता है। तो आइए जानते हैं ये दवा कैसे काम करती है। ये एक एंटीहिस्टामिन दवा है जो कि हिस्टामिन की कार्रवाई को रोककर काम करती है। ये हिस्टामिन एक केमिकल मैसेंजर है जो कि एलर्जी के लिए हमारे शरीर में जिम्मेदार होता है। इस तरह से एलर्जी से होने वाले लक्षणों को दूर करने में ये दवा काम करती है। तो आइए जानते हैं इस दवा के खुराक के बारे में। इस दवा की 5 से 10 एम जी दिन में एक बार रात को सोने से पहले लेना चाहिए या फिर डॉक्टर के सलाह के अनुसार इसका इस्तेमाल करना चाहिए। अगर किसी ने इस दवा की ओवरडोज ले ली हो तो उसे तुरंत डॉक्टर के पास ले जाएं। तो आइए जानते हैं इस दवा से होने वाले कुछ साइड इफेक्ट्स के बारे में। जैसा कि हम जानते हैं हर दवा के फायदे के साथ-साथ कुछ नुकसान भी होते हैं। इसी तरह इस दवा के भी कुछ नुकसान हैं, जैसे कि सर दर्द, उगना, थकान और मुंह सूखना। तो आइए जानते हैं इस दवा को लेते समय क्या-क्या सावधानियां बरतनी चाहिए। अगर आप इस दवा को डॉक्टर के सलाह के अनुसार इस्तेमाल करते हैं तो सुरक्षित माना जाता है। इस दवा को लेते समय शराब का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें, ऐसा करना खतरनाक हो सकता है। या फिर इस दवा को लेने के बाद भारी मशीन या ड्राइविंग नहीं करना चाहिए, ऐसा करना खतरनाक हो सकता है। अगर आपको किडनी या लीवर की बीमारी हो या आप गर्भवती हैं तो इस दवा का इस्तेमाल करने से पहले डॉक्टर की सलाह अवश्य लें। तो आइए जानते हैं इस दवा के सब्स्टिट्यूट के बारे में, यानी अगर यह दवा आपके करीबी मेडिकल स्टोर पर उपलब्ध ना हो तो उसकी जगह आप कौन सी दवा ले सकते हैं, जैसे कि मोंटीकोप tablet, Montair LC tablet, Allercet M tablet. तो यह थी montair lc tablet के बारे में जानकारी। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड धन्यवाद।